वेलकम टू सैनिक इंस्टिटूट जैसा कि आप सभी लोग को पता है कि आज 23 मार्ज का दिन है और सहीद भगस सिंग जी का आज के दिन ही फासी हुई थी तो इसी ट्रिबूट को लेकर मैं आप लोग के सामने आज आया हूँ जो कि आप देख सकते हैं आज के दिन राजगुरू, भगस सिंग और सुखदेव जी तीनों लोग को फासी हुई थी और ये फासी किसलिए हुई थी लाहर कॉंस्पिरेशी की वज़े से इनको फासी दी गई थी 23 मार्ज 1931 को इन तीनों सतंता सेनानियों को फासी के फंदे पर चढ़ाय गया था जो कि हमारे देश में एक एहम भूम का निभाई थी इनोंने सतंता के लिए और इनको बिलकुल भुलाय नहीं जा सकता क्योंकि इनकी वज़े से ही आज हम लोग सायथ इस तरह जी पा रहे हैं खुली सास ले पा रहे हैं हम लोग सतंत्र हैं क्योंकि इसमें कहींन कहीं बहुत बढ़ा हात हमारे सतंता सेनानियों का रहा है ठीक है और भागशसंग जी की अगर बात करते हैं तो भागशसंग जी मांट 23 वर्स की उमरे इन्हें फासी पर फंदे पर लटका दिया गया तो फासी के फंदे पर मास्तर तेश साल की उम्र में जिस समय लोग समझ भी नहीं पाते कि उन्हें करना क्या है कि अपने जीवन में किस दिसा की और उन्हें जाना है तेश साल की उम्र में ये समझ नहीं पाते उस समय भागा सि आदमी की सोच होती है, उस सोच से कितना डेवलाप उनकी सोच रही होगी, तो आज इनकी ट्रिब्यूटरी की वज़े से मैं आप लोग के सामने आया हूँ, तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, कि भगत सिंग, सहीद भगत सिंग जी का जन जो है, वो 28 सितंबर 1907 को बंगा लायलपूर जिला, पाकिस्तान में जो है, अब ठीक है, उस समय क्या था, उस समय पूरा भारत था, लेकिन आज के समय में वो पार्ट जो है, वो पाकिस्तान में है आपका, और ये क्या, ये अप्रेल 1990 में जलिया वाला बाग हत्याकांट में क्रांती के बीजबोए, ठीक है बाकि बहुत सारे योजनाय थी जैसे की 17 दिसंबर 1926 को लाला लाच पर त्रायगा बनला लेने जैसे सैंडर्स को गोली मारी, ठीक है, और 9 अप्रेल 1929 को संसर्थ में बंफोर्गर ट्रेट डिस्प्यूट कानून का विरोध किया, 23 मार्च 1931 को भगासिंग, सुग्डेव और राजगुरी को फासी पर चढ़ाया गया, तो ये आप लोगों को जानना बहुत जरूरी है कि हमारे जो सतंता सिनानी थे, उनकी जीवनी के बारे में, अगर हम जानेंगे तभी हम आगे की और समझ पहेंगे कि हमारे जो पूरवस थे, उन्होंने हमारे लिए क्या-क्या बढ़िदान दिये हैं, ठीक है, तो जैसकि अगर भगजस सिंग जी की बात करें, तो भगजस सिंग जी की जो family थी, वो भी कहीं न कहीं सतंता सिनानी के रूप में ही थी, जिसके कारण भगजस सिंग जी को काफी उनकी मदद मिलती थी इस चीज को inspire होने में, की हमें आंदो चीजे देश में चल नहीं थी, जैसे कि हम बात करें तो सुदेशी आंदोलन चल आता 1905 में, जिसको लेकर जो हमारे सुतनता से नानी थे, उन्होंने National College की स्थापना की थी, जिसमें की भारतियों को एक सिच्छा दी जाए, अलग तरह की सिच्छा दी जाए, जिसमें की पता सुरत अधिवेशन में दो धड़ों में कांग्रेस जो थी, वो अलग हो गई थी, एक नरम दल में और एक गरम दल में, तो गरम दल की जो नेता थे, बाल पाल, लाल बाल पाल जो थे, उनसे ये बहुत इंस्पायर थे, क्योंकि आगे चल कर जो था, इन्होंने जो कॉलेज बनाये था इन लोगों मिलकर, नस्नल कॉलेज इसमें ही 1923 में भगस सिंग जी ने दाखिला लिया था, फिर जब 1923 में उन्होंने दाखिला लिया था, फिर 1924 में ये कांग्पूर आये, कांग्पूर में कई चीजे चल नहीं थी, वहाँ पर हिंदूस्तान रिपबिकन एस् पार्टी जिसमें ये आकर अपना ट्रिब्यूट देना चाह रहे थे कि हम भी इस पार्टी के साथ कांग्पूर की ओर आये, लाहूर से, जब लाहूर से यहां आए, तो यहां पर इनकी मुलाकात, जो की चंद सेखर आजात थे, इस पार्टी को लीट कर रहे थे, एचारे क उसको ये साथ ही, और इस पार्टी की स्थापना की थी, सचींद सान्याल ने, ठीक है, इन्होंने इसकी स्थापना की थी, और चंद सेखर आजात थे, जो इसको लीट कर रहे थे, इनके साथ मिलकर इन्होंने काफी कुछ सिखा, इस पार्टी के साथ मिलकर, और काफी कुछ इसके साथ सुतंता के लिए आगे बढ़ने के लिए तयार हुए उसके बाद ये वापस 1925 में चले गए लाहॉर लाहॉर जाकर इन्होंने क्या किया नौ जवान भारत सभा की स्थापना की उसमें क्या नौ जवान भारत सभा की स्थापना करके ये चाह रहे थे कि नौ यूको को आगे बढ़ाया जाए और आंदोलन के प्रति बताया जाए कि इस देश को आंदोलन किया व सकता है और कैसे मिलेगा उसके लिए पक्रणवा सोहन चिंग उनके साथ मिलोकर इनॉंने इस मैकजिन का प्रकशन कीया था फिर 1925 के अगर हम बात करें तो काकोरी कांट भी हुआ था 1925 में जिसके साथ ही ये बहुत इनको धका लगा कि जहां पर काकोरी कांट हुआ था तो उसमें ये नहीं जुड़ पाय थे भगसिंग जी तो इन्होंने क्या किया था इन्होंने अपने आपको भगसिंग विद्रोही के नाम से अपनी मैगजीन में ही छाप दिया था ठीक है तो इसको लेकर क्या किया है जब ब्रिटिसर्स ने देखा कि इनकी मैगजीन में जब इस चीज को छापा गया है तो इससे कई आंदोलनकारियों के जो 9 युवक थे वो काफी इंस्पायर हो रहत है कि हमें सवतंतता दि है तो किस आधार पर सतंता दिलाएंगे उसके लिए इनोंने अपनी मैगजीन को आधार बनाया था और जो 9 युवक थे वो काफी सेंस्पायर हो रहत है इसलिए इनको ब्रिटिस सरकार ने 20 साल में ही गिरफतार कर लिया था तो पहली गिरफतारी कब हुई थी भागत सिंग कहां पर लें और वो किस दिसा में जाएं क्या करें ठीक है बच्चे समझ भी नहीं पाते है उस समय अपने मैगजीन छापकर उसमर एक कंटेंट लिखकर उस पे ये जेल भी जा चुके थे फिर अगर हम बात करें कि इसके बात क्या हुआ इसके बात साइमन कमिशन इंडिया आया 1928 में जो कि मार्ले मिंटो अक्ट था उसके आधार पर उसका पता लगाने के लिए कि 10 साल में उसमें क्या चेंजस आये हैं इसको पता लगाने के लिए साइमन कमिशन तो 10 साल बात आना था इंडिया में लेकिन वो एक साल पहले आया तो इसको रोकने के लिए क्योंकि साइमन कमिशन जो था कमिशन में एक भारतिय मूल का आदमी नहीं था, उसमें जितने भी थे वो सारे गोरे थे, मतलब कि सब डिटिसर्स थे, उसमें एक भी इंडियन को पार्टिसिपेट नहीं कराया गया था, अद्रच के तौरप है कि उसको क्या रिफॉर्म्स के क्या एड मतलब कि इसको रोकने के कोशिश की साइमन गो बैक के नारे भी लगाए और इसी समय लाठी चार्ज हुआ था, लाठी चार्ज में लाला लाचपत राय घायल हो गया थे, तो उनकी मृत्ती हो गई, जम मृत्ती हो गई तो उसके कारण ही जब लाला लाचपत राय ने कहा कि हमारी थाबूत पर लगा हुआ हर एक किल का बदला लिया जाएगा तो ये जो था लाला लाजपत्राय की मृत उसे भगस सिंग बहुत ही ज़्यादा आहत हुए थे आहत क्यों हुए थे क्योंकि इनके विचारू से ही काफी इंस्पायर थे भगस सिंग जी लाल बाल पाल तीन क्यासकती है उसको पाया नहीं जा सकता अहिंसा दया की चीज तो इस चीज से आंधोलन करके ही जीता जा सकता है तान्ता पाय सकती है क्योंकि यह ए जो अंग्रेज यह बह रहे हैं इनको ऐसे सुनाई नहीं देगा अगर इनको आप धीमी आवाज में आहिंता के माध्यान से सुनाने चाओगे तो इनको स्माई नहीं देगा इसलिए उन्होंने एक योजना बनाई कि हमें James Scott को मारना है ठीक है जो कि यहां के एक Britishers के में अधिकारी थे उनको James Scott को मारने की योजना बनाई लेकिन जब वहां पर यह मारने गए तो वहां पर Sanders आ गए तो इनके द्वारा Sanders को मार दिया गया जब Sanders को मार दिया गया तो इसके लिए Britishers ने इनके ऊपर कई एक्ट लगा है और इनको ग्रफतार कर लिया फिर उसके बाद एक conspiracy जब यह सब हो रहा था उसके बाद आठ अपराज 1929 को ही इन्होंने क्या किया इन्होंने दिल्ली Constitution Assembly में Central Assembly में इन्होंने बम फेक दिया इन्होंने दिल्ली में इन्होंने दिल्ली में बम फेक दिया और इसके बाद वहाँ पर पच्चे भी इन्होंने उड़ाए इनके साथ कौन थे बटिकेस और दत इनके साथ थे वहाँ पर जिन्होंने बम फेकने में इनका साथ दिया और इन् इनका एक मोट्यू था, कि हम आसानी से अजादी को नहीं प्राप्ट कर सकते हैं, हमें इसके लिए लड़ना पड़ेगा और आगे बढ़ना पड़ेगा, तभी हम अजादी को प्राप्ट कर सकते हैं, फिर इसके बाद क्या हुआ, गांदी जी जो थे, इन्होंने इस चीज को लेकर The Going India The Young India में इन्होंने पत्रिका में एक टाइटल लिखा The Cult of Bomb ठीक है इस नाम का एक टाइटल लिखा जिसको लेकर कई सोतनता सेनारी गांधी जी के खिलाफ हो गए इनको गांधी जी का और इनका conflict हमेशा बना रहता था ज्यादा ये लोग अपनों की दोनों के धाड़ अलगते गांधी जो थे वो अहिंसा को profit करते थे और ये हमेशा कहते थे कि हमको लड़ कर ही जीतना होगा ऐसे हमें आजादी नहीं मिलेगी इसी तरह जब 23 दिसंबर association ठीक है इसकी एक स्थापना हुई जिसमें एक सदस के रूप में बने और देश को अंदोलन के रूप में आगे ले जाना चाते थे फिर तक पश्चाद क्या हुआ इनको जो लाहॉर जेर में ले जाया गया क्योंकि लाहॉर conspiracy का इनके ओपर और सबसे बड़ी चीज यह है कि भगत सिंग को जब माजी की सजा सुनाए गई तो उनसे लाश्ट विस पूचे गई कि आपकी आखरी विस क्या है तब गांदी भगत सिंग जी ने कहा था कि एक मेरा नौवल है जो नौवल पढ़ रहते हैं उन्होंने का मैं ये नौवल को पूरा करना चाहता हूँ क्या कोई आदमी ऐसा हो सकता है कि जो जिसकी मृत का आखरी दिन हो और उससे पूचा जाए कि आपकी आखरी विस क्या है और वो कहा है क्या मैं नौवल पढ़ रहा हूँ मुझे पूरी नौवल पूरी कर ले दे और हमारे सोतंता सेनानी कई थे जिन्होंने हम लोग को इस तरह आगे बढ़ते हुए हमें सोतंता दिलाई और हम लोग इनके आभारी रहेंगे हमेशा तो एक ये छोटी सी ट्रिब्यूप थी हमारी भगत सिंग जिग लेकर तो अगर आप लोग को अच्छी लगी हो तो आप लोग क्रप्या लाइक सेर और सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद